रामनगर गाओं में सेट गिर्धारी रार रहता था वहाँ पेशे से बहुत ही ज्यादा कंजूज था उसके पास बहुत सारे जमीनी थी और बहुत ही बड़ा घर था लेकिन वहाँ इतना ज्यादा कंजूज था कि वहाँ गरीबों की जमीने हडपता रहता था सेट गिरधारी लाल कल सुबह सारे किसानों को चौराहे पर बुलाता है किसान भाईयो मैं आप सभी लोग को इसलिए बुलाया हूँ कि अगले दो साल आप लोगों ने मेरे खेतों में बहुत अच्छे से काम किया था उसके कारण मेरे खेतों में बहुत अच्छे से फसले हुई थी लेकिन मैंने आप सभी को दो सालों का पैसा नहीं दिया हूँ इसलिए मैं आप सभी लोग को पैसा दे दूँगा लेकिन इस साल के बाद इस साल भी कृपिया आप मेरे खेतों में अच्छे से काम कर लो आपका बहुत सारा काम किया लेकिन आपने हमें एक रुपिया भी नहीं दिया भला हमारा भी परिवार है जब आपका काम होता है तो हम गरीबों से चिकनी चुपड़ी बाते करकर काम करा लेते हो लेकिन पैसे देने के समय आप मुह भेडते हो क्रिपिया हम आपका काम नहीं क इस बार मेरे खेतों में काम नहीं करोगे तो अगले दो सालों का भी पैसा मैं नहीं दूँगा हम आप से पैसा नहीं मांग रहे थे हम आप से अपना काम किया हुआ दिहाडी मांग रहे थे वैसे भी हम आपका काम करेंगे तो आप ऐसे ही चुपड़ी बाते करकर हमारा पैसा आप नहीं दोगे हम इस साल आपका काम नहीं करेंगे और अगले दो सालों का भी हम आपसे पैसा नहीं लेंगे इसे आप भीक समझ लो किसानों की बात सुनकर सेट गिर्धारी लाल थोड़ा दुखी जरूर होते हैं लेकिन वहां मन ही मन बहुत खुश थे क्योंकि उसके बहुत सारे पैसे बच गए थे अगले दिन सेट गिर्धारी लाल की घर में एक साधुजी भीक मागने के लिए आते हैं